और बॉलिवेट लिप्स देखने के लिए चानल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें हुएया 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 वश­ाया हुएया हुए और आइकन के वप्राइब कर दो कर दो कर दो कर दो बेटी तुम ये क्या है बेटी तुम लोगों के साथ माता के दर्शन के लिए खड़ी हो तो क्या हुआ पुजारी जी तो क्या हुआ इस मंदिर को बनवाया तुम्हारे पुर्खों ने देवी मा के लिए पंचलों से बनी आँखों की पंखड़ी भी उन्होंने ही बनवाई इस तरह लैन में क्यों खड़ी हो देवी मा को निकट से दर्शन करो आओ बेटी आओ कोई बात नहीं देवी मा की दर्शन ही काफी है अभी तो पास वाले गाउं से मैं हर रोजा कर दर्शन करती हूँ माता तुम्हारी ही नहीं तुम्हारे पुरे परिवार की भी रक्षा करेगी तो मैं चलती हो पुजारी जी दुर्गा मा को कुल देवी मान के रोज पूजा करती हो सब शुब शुब होगा ठीक है यह क्या अभ्शेग माता माता मोटा और गाउं की रक्षा करने वाली तु इसलिए तो गर का द्वार सहने उखला रहता है मा लेकिन आज तुने ही तेरा द्वार बंत कर दिया है। पता नहीं कौन सा नज्ट होनेबाला है मां रक्षा करो मां बहराओ वहाराओ सोपे जी इस तरह क्या देख रहे विद्व हिंठ शुगनिसे अपने आपको प्रतेक्ष में लाना केवल तुम ही कर सकते हो भैरो तुम दूसरों की तरह मनिशी हो मनिशी रूप में पकट हो सकते हो ना कहते हैं ना कन कन में भगवान है सिर्फ भगवानी नहीं मैं भी रहता हूं मेरी मंत्र शक्ति उस दिवे शक्ति से भी महान है भैरो हम दोनों ने एक ही गुरू से मंत्र सीखा है मैं सन्यासी बन गया लेकिन तुम इश्र बनना चाहते हो छोड़ो सोमी तुम मेरे यहां आए हो तुम्हारे लिए खास सवागत है उदर देखो को सोमी सवागत करना कैसा लगा अद्भुत है मंत्र शक्ति में तुम्हारा कोई जवाब नहीं तुमने अपना काम तो सवागत के रूप में दिखा दिया मैं बदल में मेरा कत्व यह है कि मैं तुम्हे खुज दू यह क्या है दुर्गा मा का प्रसाद है रिखा जा यह निम्ब façon है हाह इससे निचोर रश कि तुम इसका रसने निकाल सकते हो क्या अप तारों को तोड़ने वाले से निम्बू तोड़ने को कहते हो अब देखो हार गे तुम तो इशुर हो ना बहराओ धुर्गा माता के चर्णों में पड़े एक मामुली नीवू में इतनी शक्ती है तो मां की कितनी शक्ती होगी उसकी पंखुरी में कितनी शक्ती होगी यह सब जान लो मैं चलता हूं कि अग्षुर्गा मा की आंखों की पंखुरी में इतनी शक्ती है मुझे उसकी आँखों की पंखुरी चाहिए मैं अभी जाता हूं कि अग्षुर्गा मने में आ इसका है कि आगल यह दो यह दो दुर्गा माता तु वाकरी शक्ति शाली है और सुना है के तेरी शक्ति तेरी नांकों के पंकडियों में है ये पंकडिया मुझे चाहिए ये पंकडिया अगर मेरे पास आ जाए तो मैं इश्वर बन जाओंगा और तू सिर्फ पत्थर सुनिए ये आपको क्या हो गया मीना दफ्तर जाते वक्त एक्सिडेंट हो गया मिस्टर सिर्वास्तो अब आपका दर्थ कैसा है अब थोड़ा ठीक हो डॉक्टर बहन जी आप इनकी धर्म पत्नी है ना आपसे कुछ बात करनी है आईए एक्सिडेंट में आपके पती को काफी गैरी चोट लगी है उस वज़ा से वो अपनी दोनों आखे खो बैठे है जोहें जितना भी खर्चे हो कोई बात नहीं बस उनकी आखों को ठीक कर दीजे आम सॉरी मैं डॉक्टर हूं भगवान नहीं आपके पती को दवादारों से ठ नहीं नहीं स्वामी जी आप मैं अपने शिशेगणों के साथ जा रहा है था इस इस घर से आपके रोने के आवाज मुझे यहां आपके पास खेंच लाई इसलिए आ गया जिस दुर्गा मुझे की मैं पूजा करती हूँ उसी ने आपको भेजा है स्वामी जी मेरे पती ने अपने आखें खो दियें डॉक्टर कह रहे हैं कि वो अब अब देख नहीं पाएंगे सत्यकावी जी तुम्हारे पती को कोई भी डॉक्टर ठीक नहीं कर सकता स्वामी जी आप भी ऐसा ही कह रहे हैं मैंने कहा डॉक्टर ठीक नहीं कर सकता पर ये नहीं कहा कि इश्वार ठीक नहीं कर सकता मतलब मतलब मेरे पती फिर से देख पाएंगे हवश्य देख पाएंगे यदि अपनी कुल दीवी दुर्गा मय्या की आखों की पंखोणिया ले आओ तो उनसे उनकी आखों की रोश् यह तो पाप है बेटी और कोई रास्ता भी तो नहीं है एक स्थ्री के लिए उसका पती है परमेश्वर है उस परमेश्वर के लिए यह पाप तो मुझे करना है होगा स्वामी जी आप यहीं रुकिए मैं इसी वक्त दुर्गा मया के मंदिर जाकर मा की आखों की पंखुडिया किसी भी तरह लेकर आते हूँ माँ मैं तेरे सामने खड़ी होने के लाइक भी नहीं हूँ मुझे एक शमा करना जो उधार दिया जाता है इसे वसूल करने के लिए लोग आते हैं लेकिन यह भागन दे हुए बेट वापस देने के लिए आई है माता मेरा दुख तो जानती है मैं तेरी आखों की पंखुड़ी चुराने आई हूँ माता आज तक तुने मुझे किसे भी बात की कम ही नहीं रखी राज उसके बदले में मैं तेरी कसुरुवार बनकर खड़ी हूँ बेवी मा मैं जानती हूँ के ऐसा करना पाप है उसके लिए तू मुझे कोई भी दन देना चाहें दे दे लेकिन मेरे पती की आँखें लोटा दे माता माता बागी ने मुझे चौर बना दिया और मेरे कारण तुन अंधे बनने जा रही है हुँआ हुँआ है पात्न स्वामे जी, मैंने अंधे की भूमी का निभाई और मेरे बेवी आंखों के पकड़ी लेने चली गई है वो मिलते ही पूरे 25 लाग रुपे देने का वादा किया है आपने नोटों को गिंकर तयार रखिए, आखों की पंकड़ी on the way स्वामे जी, मैं कल ही जेल से चूट कर आया हूँ आते ही आपने डॉक्टर का भेज दे दिया मैंने एक्टिंग बहुत बढ़ियां की, आप माल भी बढ़ियां दे दीजिए तुम दोनों ने केवल भेश बदला, मैंने तो अपना रूप ही बदल दिया वो कैसे स्वामी, हमें भेश बदलने के लिए हाफ बनाव लग जाते हैं आप हाफ है सकिन अपने पूरे रूप को कैसे बदलते हैं बताईए हाँ वही तो, बताओं कैसे देखो ऐसे महाँ पापियो, तुम लोगों ने मुझे धोका दिया मीना, मीना, मीना तुम आ गई? मीना, आंकों के पकड़ी समाल के लाई हो ना? बस कीजिए, अंधिय का लाटक बन कीजिए जोट पोल कर मुझे देवी मा की पंखोड़ी निकालने पर मद्बूर कर दिया ओ, आक्टिंग के पसा चल गया बास्टन, यह पंखोड़ी मुझे देदो, पाकिन माल के साथ वेटिंग इव इटो में नहीं, मैं इन्हें आपको छोने भी नहीं दूगी मैंने जो गुनाह कि यह उस तो प्राइस चित के लिए मैं इन्हें देवी मा को लोटाने जा रही हो एई, क्या करेगे, देना मुझे छोड़िये कि लुप लोगजा दो हुप एई इना रोगग बीड़र, लोगजा प्रेव है झाल, बड़ो झाल, जड़ो नग्याओ! देवी मा, तु नीम का पेड नहीं, स्वहिम देवी मा हो, मैं इस नीम के पेड को ही दुर्गा मा मानकर, तेरी ये आग की पंखुड़िया तुझे को लौट आ रही हूँ, उन पापियों के हाथ लगे बिना इनकी दूर रक्षा करना पाता, सिर्फ इन पंखुड़ियों को ही नहीं, मैं अपने पेड़े में तेरे हवाले कर रही हूँ, हाथ से तो ही इसकी माँ है माँ पाता, मैं डेवी माँ यह नीम की पेड़ क्या कोई सिस्व बंक है, जिसमें डिपॉजल करने से कोच चुरा नहीं सकता, भी देखो औसनी a जुग है लुग हैं जुग हैंक गिरू कि दो खटार बतारे गरी कि वहिए कि अजड़ हैं कि भी Bronze Tsh ayud कि दोर फिर्रे ध के दोरा खमेर खेंकित जडते हैं कि भीर वर कि अब खें खो कि अरिख खिधर को मैंॽ कर दो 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 बगल खान। बदत quiénira o कर दो क दोrip कर दो कर दोकी। एय तुर्गा माẹ की आँखों की पंखड़िया मुझे चाहिए उसे बाने का रास्ता बता उसके लिएी तुम्हे 16 अजाए नेत्रसिधी तब करना होगा है जाहे जितने भी वर्ष लगे पुझे वो आँखों की पंखड़िया चाहिए मैं अब इसे नेतर सिदी यह चुनू करता हूँ सुनू दीदी, क्या है दुरगा? मैं जा कि माँ खाना खिला के आती हूँ, जरा घर देख लेना तुने खाना खाया? माँ को खिलाया बगर मैंने कभी खाना खाया है? अरे ये तो नीम की पेड की नीचे पड़ी अनात लड़की थी, तो फिर किस मा के लिए खाना ले जा रही है? अरे इसकी कहानी क्या बताओं, छोटी उम्र से खेतों में काम करके पैसा कमाती है, उसी पैसे से अलग-अलग खाना बना कर देवी मा के पास ले जाती है कहती है, दीव मां इसके हाथ से खाना खाती है कौन मानेगा? ओ मिया, आजा, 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 दही चावल, नीम बुचावल, मीठा चावल, सब बना के लाई हूं मैं, आके दबा के खाले जनम देने वाले अपनी मा को कभी देखाई ने, जब से होश समाला तब से, नीम के पैड में रहने वाले देवी मा को ही मा समझती हो, लेकिन इसमें भी ये खूबी है, कैसी खूबी? हम दोने शकल सुरच से एक जैसी है ना, तो तू मेरी मा और मैं तरी बेटी मुझे लगता है नीमू चावल में नमक नहीं है दुरका, ये बात है, मैं टेस्ट करके देखती हूँ मैया, इसमें नमक भी है और ये खुश्बुदार भी है, मजाप मत करो, चलो शुरू हो जाओ मेरी मानो अब इसमें मिठास आ गई, इसमें मिठास है, वो केसे, तुम्हारा जूटा है ना, इसलिए समझ गई, तुझे मेरा जूटन खाना है इसलिए, इसमें ये नहीं वो नहीं कहके मुझे खिलाया, तु बड़ी चालाक है मता, तु तो पूरे दुनिया को खिलाती है, तुझे खिलाने का सौभागया, तुने मुझे दिया, मेरे लिए यही बहुत है मा मुझे मिला जु तु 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 जु तु अगवाद दु तु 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 स्टीटा साविर्थी की फूसर ही है माउ हां तू सखी है माउ सिता साविर्थी की फूसर क्रिप्फी है माउ कहीं फूसर क्रिप्फी है माउ है मां ये सच है ये सच है ठोटे कले मोटे जड़े असद जो मा अरे अनपूर्णी ये मिने हाथ से तुखाँ जुदा आज बाहु का आजू तुछ को मैं जुदा सीता साविर्ठी की तू सखी है मां हां तू सखी है मां कहीं पार्वती है तो कहीं तू लखी है मां कांची कामाक्षी है मां सब्सक्त करें तू सक्षी है मां कि तू सखी है मां तू सक्षी काण तू सक्षी है मैं दो धिलों शक्ती के शंख से पीती और तू पिलाते थी मां कहनियों में चून करके छूला भी तू बनाते मुझको जुलाते थे मां ले गए शिबन मेरे अंधुम मुझको दिलवाने सरस्वती से मेरे बालों में गज्रा सज्वाने काली के हाथों से हार दिया तू हुआ दे मां आच पूर से सारी मुझको तू दिला दागा आद्मामसे चूरे मुझको तू दिला दाशा दिदाशायं प्रसष्यत सामिने नमो बयं वैश्वनाय तू पहे तू में कांगा मतावाय वख्या तू में शुरो वैश्वनाय तू दाशाय तू मेरे बाज़ेब रादलों के उस पार से हाथ के ये खंगन भी फंग भाई मेरे लिए इंद्र महा बाजार से काशी से कानों के जुम्गे मेरे ले आई मेरे लिए जनक पूरी दौंग ये नाख के ले आई बिंदी चाम उंदे मंदर तरके मुझे तू दिलवा दे माबाल संदरी सुन्दर रूप है तिरा ये रूप प्रेम की है खिलते गुप से भरा पीता सावड थी की तू सकी है मा तू सकी है मा कहीं पाबती है तो कहीं तू लखी है मा कांची का माशी है मा ये सच है पूते कले मुटे जहरते असते दू मुझा हरयन पूर्णी ये मेरे हाथ से तुखा जूदा आज बाहुगा आदू तुझको मैं जुदा हरयन पूर्णी ये मेरे हाथ से तुखा जूदा आज बाहुगा आदू तुझको मैं जुदा बादाम पिस्ता डालके दूद उबालके लाने को कहा था दूद कहा है बादाम भी है पिस्ता भी है लेकिन दूद नहीं है दूद क्यों नहीं है छोटी मिम साफ सारा दूद अभिसे के लिए ले गई बेड़ी देख लिया तुमने हम पीने के लिए दूद खरिकते हैं वो उसे देवी मा के ऊपर पानी की तरब हा रही इसे यूँ ही छोड़ दिया तो इस घर में एक दिन दूद तो क्या पानी भी नहीं मिलेगा रुख जाओ दूद कहा ले जा रही हो देवी मा के अभिशेक के लिए ओहो जो दूद इनके पीने के लिए रखा है उसे देवी मा को नहलाने के लिए ले जा रही है क्यों तुम्हारी देवी मा बिना दूद के नहीं नहाएगी रामलाल जी मिठी का तेल लेकर आला लीजिए मिम साब, आज के दिन तुम अपनी मा का इस मित्टी के तेल से अभिशेक करोगी एई ठेरो, इस कलश को बेक अप करके इस तहरा संभाल के कहा ले जा रही हो? आज एक आदशी है, देवी मा को प्रसाद चढ़ाने माड ले जा रही हूं इसमें क्यों? एक आदशी के दिन में ही माड पीती है, बाकी की दिनों में वो माड नहीं पीते है या हसम नहीं होता है एक पत्थर को बिंदी लगा कर फूल लगा कर कपड़ी पहना कर माइया कहती हो, क्या ये पागलपन नहीं है? ये सब तो फिर भी ठीक है, मगर रोज तीन वक्त खाना भी खिलाती हो, ये बताओ, तुम्हारी माता को चैनिज खाना पसंद है या कॉंटिनेंटल? तो ये काम कर, इसे ले जाकर कच्रे में फेग दे, फिर फ्राइड राइज या नूडल्स जैसे चैनिज आइटम बनाकर माता को खिला, मजे लेकर खाएगी हो ये पाप है जीदे, इस तरह क्या घूरी है? आप, आप! पाणी, पाणी, पाणी पाणी… पाणी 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 पाणीम्हारी! हाद देचिये, पने देचिये सुपान निभी माता! मामा इससारवॉ पाप दोदे अपने आघशाप दोदे केमा चरणों में तेरे आई केमा देजी हूँकु तु sah सुपान दम एक दोदे हिचाम दोदे को मोद initiatives छिपर्द के देख पसारे हाग है मा तेरी मुझ पे करम की आस है मा बाभाई मुपने शोळी मा तो दया परमा आकी बोल के दून एकनी शक्ति मुखी दुद तया परमा शेगा बाली तुऱ्किये आपी तुद तया करमा अले हती वर्षन ले आपी तुद तया करमा और एक सो आध विबार भवाने नाम जबू में दया कर्मा कुछ पुद यारू मना उने माँ अब कुवा के दया कर्मा इन आखों में तेरी दर्शन की गई जनमों की प्यास हिमा देख पसारे हात हिमा तेरी मुझ पे कर्म की आस हिमा मतल देवी बहावराही दुष्ट में आशे दया कर्मा अप्रत भर्शिनी धर्म प्रशिनी रिश्क में लाते दया कर्मा दिन दिर अखली लाजबु देवे पकल भिक्षा दया कर्मा देवार देवार देवा प्रशिनी धर्म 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 तो पसारे हाद है मा, तेरी मुझ पे करम की आस है मा जोद को कर लीगा, वो आते लोग में जान गया करवा वो महिशा सर्मारने वाली इस पचमा दे गया करवा ऐसे राभूर राजेश्वरी इस चोटी सी भूर पे तो इसकी हरिक नादानी एमा तो बुला दे गया करवा तुझको में चर्टन के एक चडाऊंगी पांच दे कचरणों में तीरे जलाऊंगी पर तू आखे ना भोली कुनाचते गाते मैं वर जाऊंगी तुझको जगा के छोड़ोंगी अंबे या फिर मैं सोचाऊंगी दड़प दड़प के माचरनों में तेरे आई बिलप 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 दड़प के माचरनों में तेरे आई शक्ति में धर्रक्ता मुझे है जया गिया शा मुझे करने जया तो कर दे शमा तो इसकी भूयों को कर दे माता, इतना कहकर भे तुझे डया नहीं आई तेरी मोतियों को लेने का मन नहीं है तेरा गुस्सा अभी थमा नहीं हे जगदबी माता, तुझे जाने का मन नहीं है तो मेरे बदर में आके रह ले उनके बदर के सारी मोतिया मुझे दे दे मेरे बदर में वासकर, तुझे सोगद है सोगद है, सोगद है आध में आध वारी कर्णे है राम्लाल क्या है में में सहब आप में बुलाया मैं बाहर जा रहे हूँ, ब्रदर आये तो बोल देना मिम साब, पैसे सुरी मिम साब को माता आई है, आप उन्हें अकेले छोड़कर जा रही है उसे अकेली ना छोड़कर, उसके साथ मिलके ग्रूब रांस करने को कह रहा है ए यह चुआ चुट की बिमारी है, कहीं फैल गई तो मुझसे उसको मिली, उसके पास यह फिर से मुझे लगी तो मुझसे नहीं होगा मैं किसी होटल में रह लूँगी, हफते भर बाद ही लोटूँगी, कह देना मा, मा, यह लो मा, वश्न माता का तीद चल देख लिया मा, तुम्हे अकेली छोड़कर सभी लोग बाहर चले गए उस पर तरस का रही थी ना तुम, देख लिया उसका नतिजा कोई बात नहीं बेटी, दंसना पिच्छो का काम है, उसे सेहना मेरा काम है शिक्र मत करो मा, मन में माता के नाम का बोज्ट होती हो, तन में माता को ही ठोती हो तेरा बोज उतारने के लिए चाम उंडी आएगी इन मोतियों को ले जाने के लिए मा शेरा वाली आएगी पाने के लेगं पिए हुआ। ओू ऊएगी हुआ। वहाँ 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 माता वाव वाव मिलियन डॉलर मिस्टर निकलेस हमारे मुल्क में आदमे को किड्नाप करना मुश्किल है इश्वरों को किड्नाप करना बहुत आसान है उन पंखुणियों को मैं अभी जाके लाता हूं क्या हुआ मा कुछ नहीं आँखों में धूल गिरने वाला था यह क्या मा हमारे तरह साधारन आँखें हैं क्या तेरी चांदी की आँखें हैं वो भी हजारों आँखें उनमें धूल केसे गिर सकता है भाग यह में गिरना लिखा है तो उसे कौन टाल सकता है क्या बोल रही है मा पहिली बुझा कि मेरा सर मत खा इस समय मुझे तेरा सर नहीं चाहिए करें का में है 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 का मेरा सिर चाहिए मेरे तो सिर के ऊपर का में बीच में आके सिर सिर बोलके मेरा सिर खा रही है ऐसा मत कहिए मैंने सपना देखा कि देवी मा की त्रिशूल से आपका सर कट गया क्या बक्ति है देवी मा का त्रिशूल क्या एक एक फॉर्टी सेवन है जो सिर काट डालेगा तेरी उस मम्मी के पास जो भी है सब ढम्मी है एक्मास्फिर के लिए मेंटेन कर रही है उस त्रिशूल से सिर तुदूर नाखून भी नहीं कर सकता ज़र रुकिये आप कहां जा रहे हैं क्या कर रहे हैं क्या मैं जान सकती हू हेई दो सवाल हैं जो एक पत्नी को अपने पती से पूछने नहीं चाहिए है वेर आर यू गोइंग वाट आर यू डूइंग गोइंग कहीं भी हो स्टेइंग तेरे साथ ही है ना ये सोच के खुश हो जा यही एक अच्छी नारी का उत्तम लक्षण है ओके टाटा अच्छी गोरियो लोग पेड़ों से पेपर बनाते हैं बड़े बड़े जहाज बनाते हैं अपने लोगों का भी जवाब नहीं पेड़ में आखे चिपका के पूछते हैं है अलो मैं इंसानों के आखे उखारता हूं पेड के आखे नहीं छोड़ूगा कर दो, कर दो? कर दो कर दो कर दो कर दो, aumentar कर दो कर दोसे ब्हुता है कर दो सतनल, जोसे को आड़ आच dus नगा हम गप without थौर्या करह Nice हूateurs हुण ो है पंख हुण है चान OF13 मै बादी मिना बाख रोकियो साव मिना यह पंख Chin बादी न이 क्वागल वागल को पानी करते हो यकीन में होता अब देखो है कर दो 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 काओनो काओनो वो छोड़ो तुम काओनो यह मैं बताता हूँ आ कर दो हाँ अंखे निकाल ले गए चोट खाकर यहां के लिद्धा मैं आखे निकाल ले गए तुम्हें केस बता तेरी कुंडली मेरे पास है, उन आँखों को हासिल करने के लिए मैं भी कोशिश कर रहा हूँ तुम्हारे पास इतनी मंदर शक्ती है, तुम चाहते तो वो आँखे कभी की निकाल सकते थे मैं उस इलाके में जा नहीं सकता, मुझे ऐसा शराब है, लेकिन तुम जा सकते हो तुम्हें क्या बता, माता की आँखों को छूते ही, बिजली के जटके की तरह एक शक्ती ने मुझे उठा के यहां फैंक दिया और तुम कहतो, मैं जाओं चिंता मत करो, एक दिन के लिए माता की आँखों पर पट्टी बांधी जाएगी, उस वक्त देवी के पास कोई दिवे शक्ती नहीं रहेगी, तब पंकडिया निकाल सकते हो अच्छा, वो कम होगा? जब वो दिन आएगा तब मैं तुझसे कहूँगा, लेकिन एक बात, उन्हें निकालने के बाद, तुम उसे मुझे दोगे, वादा करो मगर पहले ही मैं किसी के साथ उनका एक करोड रुपे में सौदा कर चुका हूँ उन आँखों को उनका हवाले किया तो तुम्हें सिर्फ रुपे ही मिलेगे मुझे लाकर दोगे तो मंतर शक्ती भी मिल जाएगी तो ऐसे चाहिए या मंतर शक्ती ओके, उन आँखों को मैं तुम्हारे हवाले करूँगा आज के बाद हम दोनों पार्टनर्स अरे वा, आपके हाथ हिलाती ही, सोना ही सोना बरस रहा है आपकी शक्ती के आगे वो उम्शक्ती क्या कर सकती है कैसे भी हो आखों की पंखुड़े आपको लाकर देदेंगे है ना ब्रदर तुमने कह दिया आप किसकी का चलेगी वैसे भी तुमने सोना देख लिया ना आप मुझे घर में सोने नहीं दोगी आखों के पंखुड़िया लाने तक चुप नहीं बैठोगी तो मेरा काम आसानी से हो जाएगा, ओके मैं चलता हूँ पार्टी मेरी और पेटी तुम्हारी तुम्हारी तो किसमत ही खुल गई है माता, माता, दुर्गा माता, मेरे साथ जो हुआ वो सुन, तु लाट प्यार से पालती है न दुर्गा को वो कोई इसी ओइसी लड़की नहीं है, मात 420 है मेरे भगीची के सारे आम चुरा के मेरे ही गाड़ी में बाजर ले गई और मेरे ही आगों के सामने बोली लगा के बेश दिया, माता, बेश दिया अपनी लग्यक यही गुन दिया है, पूरे गावाले उससे भोली-भाली मासूम समझते लेकिन वो दो एक नमर की बदमाश है, तू तो सब कुछ देती है, लेकिन तेरी बेटी सब कुछ छीन रही है, क्या यही तेरा इंसाफ हो? अगर तू सच्पूच धरम की रक्षक है, तो उससे उसके के की सजा देना पड़ेगा, बस आगे तेरी मर्जी मा, आज की कमाई हजार रुपए, रुको, क्या है मा, यह रुपए कैसे, बजार में आम बेचे, कौन से आम, चोरी के, तुम्हारी यह हिमत कि मेरे सामें चोरी कबूर करती हो, हाँ, मैंने क्यू चोरी के पता है, उस श्यामाचरण ने तुम्हारे बगी चेके, सारे आम के ठेके पे लेकर, पिछले तीन साल से एक रुपया भी नहीं दिया, उसे सबक सिखाने के लिए ही, सारे आम तोड़के बेचती और पैसे ले आए, तुमने भलाई के लिए किया है, फिर भी ये काम गलत है, उसकी सजा तो तुम्हें भूगत मी ही पड़ेगी, सजा क्या है ब अब एक दिन पूरा तुम्हें देखी बिना मैं कैसे रहूंगी बोलो, तुम जानती हो कि मैं बड़ी जिद्दी हूँ, जो कह दिया, तो कह दिया, आज एक दिन मैं तुम्हें नहीं देखू, यहीं न, ठीके छोड़ो अरे, यह तुम क्या करें लो, मैं अगर तुम्हें नहीं देख सकती, तो मैं कुछ भी नहीं देखना चाहती, लेकिन मा, मेरा मुँ अभी तक खुला है, आज पूरा दिन मैं तुछ से बाते करते ही रहूँगी, अच्छा फस गई न, सावित्री, माता का ये केर्टन बहुत बढ़िया है न, दो दिन से घर में चूला नहीं जला, केर्टन से बच्चों का पेठ थोड़ी भरेगा, सब किसब भूके पड़े हैं, जाकर दाल-चावल का इंतजाम करो, मा, परमेश्वरी, मा, मेरे बच्चों की भूक मिटाने के लिए क्या करूँ, मुझे कोई रास्ता नहीं सूझ रहा है, मा, मा, रास्ता मिल गया, मा, तुमने रास्ता दिखा दिया, आज तेरा गुंगा के उससे घुजरा करता रहा, लेकिन आज, इस तुम्बक से मेरे बच्चों की भूक मिटाने वाला हूँ, मुझे माप करनो, मा, कर दो, कर दो, करूप पर एंदा दिया? कर दो, कर दो, कर दो, कर दो, कर दो, कर दो, घज जज चरएगा, मा, बहस्ता जिसे प्लावता लगतित रहा हूँ, पैसे चोरी कर रहे थे पोंगा पंडित गाओं को धर्म निष्टा का पढ़ेने वाले तुम ऐसा काम कर सकते हो मैं चोरी करके जूट बोरे आओ तेरी पास जितने भी पैसे हैं जब चोरी के हैं ना यह सब मेरे पैसे हैं मैं घर से लाया हूँ पिर जूट ए दुर्गा वो कर मैं चोरी नहीं है जोर दो ना तो गय तो अपने सब बाकिसा पुरे रिक्तर हैं अरे यो चुप हो जाओ इनको छोरी करते हुए मैंने अई अख्यों से देखा यह नए झैच है इनको चोरी करते हैं तुम्हारे सबाए किसी और ने भी देखा है जरूर देखा है सुनो यहां रहने वाली देवी मा की नजर से बचकर कोई कुछ ने कर सकता चाहे तो पूछ लो तो चिट डालके माता से पूछ लेते हैं आई यह भी ठीक है दुर्गा तुम ही चिट निकालो बेटी चोरी नहीं की कि देवी माने खुद बोल दिया कि इन्होंने चोरी नहीं की क्यों इस भले आदमी पर इल्जाम लगा रही हो बेटी दिन बार दिन यह लड़की बिगर्दी यारिये से ठेक करना होगा जोटी बना दिया ना बाद में देखती हूँ मुझी मत चुओ मैं तुछे नहीं बोलूगी नाराज हो मैं जानती हूँ एक छोर को निर्दूश थाबित किया है मैंने अगर मैंने सच पोल दिया होता तो वो पूरे परिवार की साथ आत्मा हत्या कर लेता इसलिए मैंने ऐसा किया औहां फिर तुने गल्ति की है ना इसकी सजा तुझे भुगत नहीं होगी कैसी सजा ऐसा पुछो जिब मैंने गल्ति की तो मेरी आंखोंतर बपड़ बांधी थी ना अब मेरा इंतजार खत्म हुआ उस देवी की आँखों में पट्टी बांदी गई है फॉरां जाओ पंकडिया ले आओ अब मताओ ममममने की पंकड़े मक्री आपकुरर की चा does है और हाँ भी आज व वाँ आजए व अपकड़ा राजेश्वरी, एए, राजेश्वरी साब जी, साब जी में सब हास्पिटल गई हुए हास्पिटल क्यों जब आप गाउ में नहीं थे राजा भी एक एक्सिन हो गया था और आखों में चोट आई आपरेश्वरी करना अपड़ा आजी पट्टी खोलने माले हैं मैं आखों के पंखोरी चोरी करके लाया हूँ और यहाँ पे मेरी बेटी के आखों का आपरेश्वरी हुआ है कहीं इन दोनों में कोई संबंध नहीं राधा राधा दीरे से आखे खोलो मम्मी डैडी आए हुए हैं देखो तो अब बहन भाणी के कोई बात नहीं तुम बिलकूल ठीक हो गई हो क्या देख रही हो बेहन तुम बेहोश पड़े थी गनी मते में वहां आया मैं तुम अपने कॉटर पे लेके आया हूँ मैं यहां का ड्राइवर हूँ मेरे अपनी कोई बहन नहीं है तुम चाहो तो मुझे भाई मान के मेरे साथ रह सकती हो रुकिये आप कहां जा रहे हैं इस बेवक्त आप कहां जा रहे हैं अरे वा तल तक साइलेंट पार्टी बनके रहने वाली या साउंड पार्टी बन गई है है मेरे सामने सामन उठा के बात मत करना मैं फ्री बर्ट मैं कहीं भी जाओ मेरी मर्जी मेरा नीजी मामला है पूछना ले तू कौन है मैं, मैं कौन हूँ, मुझे भी आज तक नहीं पता था कि मैं कौन हूँ, अब क्या करते हैं, कहां जाते हैं, इन बातों से मैं अंजान थी, लेकिन इस घर में जो हो रहा है उनको देखने से, आपके कर्तुतों पर मुझे शक हो रहा है शक हो रहा है न, अब और कुछ मत पूछना, सुनोगी तो टेंशन हो जाओगी अब क्या कोई टेंशन नहीं, आपने मेरे पीट पीचे कोई गोर अपराद किया है, इसी वज़े से हमारे बेती के आखे, चांदी के आखों के तिरह बदल गई है, जरूर कोई देव प्रकॉब है मैं एक नास दिखूँ, तिरी फाल तो बादों में नहीं आने वाला, अरसुन, मैं एक बिजनेस के लिए बाहर जा रहा हूँ, बेकार में मेरा टाइम वेश मत करना प्रादा, कल तो तेरी आखे चांदे के पंकुरे जैसे थी, अब तो, अब तो ये साम के आने जाए है? और आज नाग देवी की आखे हैं पता है मेरी तो हजार आखे है मेरी आखे जैसे बदरनी चाहिए बदल गई है जहां पहुंचनी चाहिए पहुंच गई है यह जाने बिना तेरा पती भदक रहा है खाया मैंने वो पंकुडि इसमें रखी थी वो पंक्डियां कहा है यह मैं जान गया हूँ तुम यहीं ठेरो मैं उन्हें लेकर आता हूँ क्या धून रहे हो मैं यहां कैसे आ गई सोच रहे हो तुम जहां धीरे से पहुँचओ के वहां मैं पलभर में पहुँचती हूँ जब तुम जमीन पर चलते हो तुम मैं आस्माल पर चलती हूँ थीक है छो तुम ढून रहे हो वह उस कमरे में है जाओ जाओ तू कैसे जनती है यह जनम कुंड़ी ही मेरे पास है जाओ जाओ देखो हाँ अब इसे ठीकाने लगाने का समय आ गया झाल... झाल... आं कोंकी पंक रेले हैं इस बक्सेमर की हुँँँँँ... ... प्रिक्चाओ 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 को कहां जा रहे हो देवी इमा के पास जा रही हूं भक्तों को इश्वर के पास जाने की इश्वर Lincoln के पास आ जायेका अन पापियों को ढूनना है पापियों को दुर्गा देवी धून great उन लोगों को मारना है उनको मारना शेरा वाली का काम है। उस मांतर को मिटाना है। वो काम जग दबा कर लेगी। आँखों की पंकुड़िया लानी है। वो चाम उंटी संभाल लेगी। बहुत मीठी बातें कर रहे हूं। तुम कौन हो। मैं कौन हूं। इसका जवाब तुझ को ही दूना मेरी सारी बातों का जवाब इसने दिया लेकिन खुद को अन्हें ये नहीं बताया क्या बात है ब्रदर तुम तो ऐसे सिगरेट पी रहे हो जैसे खुद को आग में चलाना चाहते हो कि उस मैजिक पार्टी भैरव ने आखों के बारे में कुछ बोलके मुझे कंफ्यूस कर दिया क्या कहा उसने दुर्गा मा की आखों की पंखुणिया जो मैंने चुराई थी वो गयब हो गई थी वह इस वक्त राधा के पास है ऐसा उसने कहा इसके लिए कंफ्यूस क्यों हो र में आप बहार आ जाएगा अब देखो अरियो राधा राधा ए राधा बता देवी मा की आखे कहां है चलाई क्यों क्या हुआ दुर्गा मा की आँखों की पंकुड़ी को इस दिवार में तेके तुम दोनों घबरा गए क्या मेरा नाम आखों वाली देवी है मेरे पुरे बदन में आखे हैं पुरे देश में आखे हैं इस मित्टी में आखे हैं नीम के पेड में आखे हैं मेरी हजार आखे हैं कि खरए हैस थां करदा मना मना इड़ास हे भीकिरी क Nee आपको के करना मैं ये बिल्स कות से भऱ करें है कि जला कर या कि या कि ने बीदाया कि निया दुश्चवरिये टाया उबन दाकू कि पश्च दुश्च सुद रिए reps माता लाथ रहा मसधार निल्या हुई पार तूने जिस पे खोल जिये आखे फो गया उस धार सम्रा उसका सुन्सार भाग को लगे हुझ जहे पाखे पाथो दिशाओं पे नौई विजये खर्वतो ठाना से देया गई एविजली तूपाने तेरी हची इस्त्र सभाजे के नेतों गई मैं घसन दूपाता अपना यहीनाता हुझ गवाँ सिंद्री में होते हुझ वारे अंखे का मुद मापक का यहा मुद्र बरन गत बदूप को भकी करणायान्ता-अब्वतश्ठ काड़। क्यों पूलिये खेयां उसका क्ट्र जली नीवों माता भी अजियो प्रोजाट आके का गव जांपक श क्वजश्ट है जाओ रेजे नेह जे आखो को खोई तो आजामा कुपियों के कश्च को पीर को घरने तो आजामा काली बन दुर्गा बन दुष्ट बद करने तो आजामा बन के छन मस्ति के मांदर शर्देने तो आजामा तु छर्चन में पलपल में करकर में जलपल में पलपल में दिल सिल में अरगर कर हर दिल में घरगर में घरगर में धरदी में अंबर में पकपक के सुख तुख में सरगम में लैसुर में रात में प्रभात में घर्म में हर जात में तू ही चूचारों मां सिर वहां ऐार कैरे बोजायां भार्ण फिर नारन सिर आसे में लुफन 핥 ब जारो बुफना नार ङारra की तरहा शेर बपर भी आओगी मैं अस्तों के उखियों के दुख को जर से बिताओगी मैं दुष्ट को दुश्मन को पापियों को बिताओगी मैं दिखती हो भूली मैं अम्मारों में घर जाओगी मैं दुश्मन की रफ्ट पीने वाली भत्र काली मैं हो और धक्जन की माता हरे रफ्ट वाली मैं हो दुष्टों की खोपडी किहार पहने वाली मैं हो और नीम पत्र से उप्चार करने वाली मैं हो पूरा जगत है मेरा घर लाई है मेरी नगर मन मन तेरी है मेरा नगर आँखे चपनी दाईए आँखे जुष्ट हरनी ये आँखे कश्ट हरनी ये आँखे बल दाईए आँखे सिसराईए आँखे दीवार में आँखे क्या कह रही हो कोई सपना तो नहीं देखा नहीं तुने अपने आँखों से देखा है इतनी बड़ी दिवार में वो शक्तिशाली आखे अब भी सोचती हो तो दिल कापने लगता है मेरी बेटी के पास दीवे शक्ति है तब मैंने नहीं माना लेकिन अब अब उसकी आँखों को देखके हिल गये हैं उसकी आँखे बिजली बनके कब सर पर गिरेंगी ये कोई नहीं जानता अगर हम सब को चैन से रहना है तो चल भी कुछ से कुछ करना पड़ेगा मेरी शक्ति से मकाबला करने वाली उस बच्ची को फारण खत्म करना होगा बाकी मैं संभाल लोगा बाकी का मतलब उसे दफनाने का खर्चा पार्टनर तुमने कहा कि बच्ची में क्यों अनोगी शक्ति है तो फिर उसे कैसे मार सकते हैं उसे मार दिया तो वो शक्ति मिठ जाएगी अगर ये बात है तो कल ही उसे छिकाने लगा दूगी अगर ये मुशी क्या पागल होगा जो अपने गाल पर मारा जा रहा हूं क्यों मैं हूं जो काल पर मार रहा हूं कोई और तो इनंके आगे पीछे कर में चाए काला यह तुखुर रहा था है लुसे तो सही कह रहा है डुनिया में इतनी सारी कंट्रीस हैं वाय एंश्वर के साम garlic mentioned ऑट ने सबु हैं गशत्र अंचय चाठे भी सिर्फ इतना ही नहीं गत्रते वी नर्सेम लुपी के भी नाजते हैं, हाँ ठीक है. सिस्टर, ये गेटप? ये गेटप नहीं सेटप है, भैरो ने क्या कहा था? उस छोटी चोडल को मारने के लिए कहा था ना? देवी की तरह बात करने वाले छुटकी को, उसकी सगी मा के हाथ तो मरवा दिया तो? बोका से. राजेश्वरी, आप इस तरह यकीन नहीं हो रहा है, बैश्णु देवी के नाम पर मैं व्रत रख रही हूं, हाँ, ये चामुन देश्वरी माता के मंदिर का प्रसाद है, इसे ले जाकर अपने हाथों राधा बेटी को खिला दो, हाँ, दीजी. ये लो, बेटी, चामुन देश्वरी माता का प्रसाद, ओ, चामुन देश्वरी माता का प्रसाद, क्या देख रही हो, ले लो, बेटी, जल्द बाजी मत करो, ओफव, ये क्या बेटी, माता की प्रसाद में नेम की पत्ती डाल दी? नेम की पत्ती से ये और भी पवित्र हो जाता है, ये क्या तुम नहीं जानती? वो तो ठीक है, लेकिन ज्यादा डाल दी, कडवाहट होगी न? ये पत्ती कडवी है लेकिन अब ये कड़वाहत निका देगी अरे रे ये क्या बेटी अरे पत्ती तो नीली हो गई इसकी कड़वाहत मिट गई है अभी दे दो पी लेती हूं उसे मरने के लिए जहर देकर आप दोनों इत्मिनान से बैठे हुए है मुझे टंशन हो रहा है अच्छा मरने के आवाज नहीं आ रही है मरने के बाद आवाज कैसा आएगी मरने के बाद आवाज नहीं आएगी पर उसके मां की रोने की आवाज आएगी वो नहीं आ रही है न वो आ रही है लाश बच्ची सुना है जहर पीने से नीले हो जाते हैं यह तो पीले होकर आ रही है चामुन डेश्वरी माता का प्रसाद बड़ा स्वादिश था जहर देने के बाद भी मैं जिन्दा कैसे यही सोच रहे हो ना से जहर को नेम के पत्तों ने खतम कर दिया तुम लोगों को देने माँ खतम करेगी जहर खाकर भी बच्ची नहीं मरी जहर की बात छोड़ी एह अटम बाम निगलकर भी दकार मार सकती है नहीं वो बच्ची वो बच्ची नहीं है छोटी चुडएल है पाटनर उसे लॉजिक से नहीं मार सकते तुम्हारे मैजिक से ही मारना होगा फिकर मत करो शत्रुसानार यक करके उसे मिठा के रख दूंगा कि साहिबधी उसे के लिए क्या दिना पड़ेगा नर बली देनी होगी तू जाएगा अभी है जयन्दी मंगड़ा काडी भत्रपाडी कापालिगी जुद्धक्षमा स्रिवादात्री स्वावा स्वता नमुद्धे जयत्वं देवी चामुदे जय भूदात्री हारिमी जय सर्वत देवी भादात्री तेरे मन में तूफान इसलिए मेरे पाव में दूद की नदी माता का अभिषी करने के लिए दूद लेके आए वो तेरी कदमों में डाल दिया कोई बात नहीं कोई बात नहीं दूद जहां बहना चाहिए वहीं बहाया है क्या क्या रही है अरे परिशान नहों मैंने कुछ नहीं कहा बबा कहते हैं बच्चे भगवान का रोब होते हैं तुम्ही जो पसंद है नीमबु चावल दही चावल जैसे सभी स्वादिश्ट मिष्ठान है मन करी तो खालो यह सब मैंने तो नहीं मांगा ना क्या मांगने से देना चाहिए सब को खिलाने वाली हो मैं मुझे अन्नपूर्नी कहकर भी बुलाते हैं तुम जानती हो ना इतनी सी छुटकी है लेकिन बाते सब बड़ी-बड़ी मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है मुझे यह सब नहीं चाहिए ले जाओ यह अच्छा है बाबा अच्छा है इसलिए खाने को कह रही हूं कहो तो मैं तेस्ट करके खिलाऊंगी तेस्ट करेगी यह क्या हो रहा है वहाँ जो कुछ भी हुआ वह सब तू जानती है तो है कौन? मैं कौन हूँ? मैं कौन हुआ जानती है मैं कौन हुआ जानती है मैं कौन हुआ जानती है सीता साविर्धी की हा सक्थी हुँ मैं कहीं कालवती हुँ तो कहीं केलवती हुँ मैं कांची कामाक्षी हुँ मैं ये सच है ये सच है हुआ जानती हुआ जानती हुआ मैं हासर की हुँ मैं कहीं पार्वती हुँ तो कहीं केलवती हुँ मैं कांची कामाक्षी हुँ मैं कि अजाती हुआ मैं ुई तूदूद ओम शक्ति के शंख से पीती, तुझको भी लाती थी मैं कहनियों में चून करके जूला थी मैं बनाती, तुझको जूलाती थी मैं ये गई शिवनगरी, तुझको तुझको दिलवाने, सरस्वती से तेरे आल में कच्रा सजवाने काली के हाथों से आतिरा फिर मंपाई, मैं कांचिपुर की साड़ी तुझको ठादिया माबा धाम की जूडी तुझको ठादिया सिता सावेत्री की हा सखी हूं मैं, हा sarखी हूं मैं कहीं पार्वती हूं, तो कहीं केलेक की हूं मैं, कांचिका माक्षी हूं मैं माथा माता, तु है स्वयईम दुर्का देवी, बच्ची की रूप में आई है सोचख राश्चरे हो रहा है असुर सहार मासुम बच्ची द्वारा होने की नियती है उसे कौन बदल सकता है ये क्या मा मैं खुश थी कि तु मेरे लिए आई है लेकिन तु उन पापियों को मारने के लिए ही आई है क्या क्या जाए प्यार और बदले की भावना दोनों एक ही दिल में बसे है अच्छी लोग और बुरे लोग एक ही छक्की नीची रहते हैं मा तु क्या बोल रही है तु भोली भाली मासुम है इस शडियंत्र की बातें तू नहीं समझेगी लेकिन इतना वादा करते हूं पल भर के लिए भी मैं तुझी छोड़के नहीं जाओंगी सदयव तेरी परच्छाई बनकर तेरे साथ ही रहूंगी रामलाल रामलाल आया मेम साब क्या है मेम साब पुझा की सामान इससर बिखरी क्यों है भगवान की फोटो कहा है वो बड़ी मालकी ने कच्रें फेक दी क्या अगवान की फोटो कच्रे में कच्रे में न फेक कर मंदी बना कर घंती बजाओं मौडन आठ की पेंटी की जगा दुरगा की मूर्ती थी इसलिए फेक दी इस घर में मेरी एक ही खुशी थी पुझा पाठ करना आपने ऐसा क्यों किया माता के मुर्ति की बिन में पूजा केसे करू। इश्वर तो कण-कण में है, मिट्टी में है, पेड़ पौदों में ऐसा कहते है ना। बाहर गार्डन में जाओ, मिट्टी में देवी माहे समझ कर प्रणाम करो। नहीं तो पेड़ को बिंदी लगाकर पूजा करो। अरे देखती क्या है, जाग लगा। माँ माता, मंदर में बसने वाली तू ही नीम में भी रहती है, सुना है। आज मैं जानकर यह सच है। अपनी आखे खोलकर तूने मेरी आखे खोल दी। आज से मैं तेरी पुजा यहीं करूगी। आज से मैं जानकर यहीं करूगी। आज से मैं जानकर यहीं करूगी। करूगी। हाँ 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 हे लगता है भक्ति सिर के उपर चड़के तो पागल हो गई है जो दुनिया भर के पेड़ पोधों की पूझा कर रही है यह पेड नहीं है जी देवी मा है जैसे कि माता स्वयम सामने आई हो अभी इस पेड़ नी अपनी आँखें खोली थी क्या कहा है तुसे किसी बागल खाने में भरती करना पड़ेगा दुनिया में आदमी लोग आखों नीम के पेड़ को खीर खिलाएगी नीम के पेड़ की आँख है कह रही थी क्या किया जाए है हो सकता है वहां से गाये वह आखें इस पेड़ में आगे ही हो पगली ने कंफ्यूज कर दिया यह यह पेड़ काटो रे ले देवी यह क्या बदन पे घाव कुछ नादान लोग मुझे काटने की खुशिश कर रहे हैं देवी मा तू नीम के पत्तों को देवी मा समझती है लेकिन कुछ लोग दुरका देवी को ही सर्फ पेर समझते हैं उन पापियों को यूही छोड़ना नहीं चाहिए हां उ उस पर ये नया हिसाब का हाँ जोड़ू ए इतनी देर में तो दस पेड कार सकते थे और तुमने अभी तेग एक डाल भी नहीं काटी डाल तो छोड़ी छाली भी नहीं काटी जा रही है ये पेड यह पहाड बादा नहीं चल रहा है चेह चेह बगग बग चलो घर चलते हैं त पगली कहीं की अब देखो कैसा चमतकार है दवा लगाई बिना ही तुम्हारे सारे घाव गाइब हो गए दवा मैं हूँ मुक्ती भी मैं हूँ जीवन देने वाली भी मैं उसे उठाने वाली भी मैं ही हूँ तेरा यग्यपूरी तरह संपन्न हुआ शत्रु संहा यग्यपूरा हुआ मांत्रिक तल्वार भी मिल गई उस तल्वार से उस बच्ची को आसानी समार सकते हो ठीक है लेकिन मांत्रिक तल्वार का है हाँ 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 हम्बा साम्भविचंड्रमोणी रपना अबन्ना उमा परवदी काड़ी है मदीश्वाद्रिन अयना खात्या यह ने वाई रभी मुशीची साविक्ट्रमोणा आशुबहरी साइकोफिन सितोफोबिया राधाबिटिया डॉट कॉम क्या मतलब ध्यान कर रही है ये वात मैंने ज्यापने इस भाशा में कंप्यूटरेज करके बोला अरे चाह यह अपने आगे खोले उससे पहले ही मांतिर दर्वार का एकिवार छुटके चुड़ेल प्लोस यह क्या है एक सिर काटा तो पान सिर वाला साम फन बना के नाच रहा है प्रेदर यह कैसी माया है शुको नाग शक्तिन अपना चमतकार दिखाया अब इस तल्वार का चमतकार मैं दिखाता हूं हुआ है यह आप कि अधर का रहा ना उधर की रही मैं इस आलत में अगर बाहर जाओंगी तो मुहले के लोंडे मेरे पीछे पर जाएंगे मुशी मुह बंद कर तो तो फिर भी ठीक है साले सेक्सी बन गया है जरा मेरी तरफ देख इस कमीच से तेरे पसीने की बद्बु आ रही है अब कोई अब कि अब कि अब कि अब कि उस्पेरों की वजे से सर बच गया क्या रहेंगे तो और पता नहीं क्या क्या होने वाला है चलिए निकलते हैं जो मंत्य शक्ति से नहीं कर सका उसे बुद्धी शक्ति से करना होगा जो लड़की घर आ गई है उसे सम्शान घाट भेजूगा यहां बड़े बड़े भाशन जारते हो वहां जाके जाड़ू मारना पड़ता है अरे भैर भी ची अरे भैरो क्या करने जा रहे हो साब साब इस रूप में जाओंगा तो काम नहीं होगा यह तो सबको पता है ना मुझे रूप बदल के जाना होगा गड़ अच्छा एडिया है तो किस रूप में जाओगी जिस रूप में जाने से बच्ची का मन जीत सकते हैं उस रूप में जाओंगा ये क्या गंजे सर पर बाल उगाए हैं अरे बापरे ये रंगे रूप देखे मेरे मन में भी कुछ-कुछ हो रहा है बहुत कुप इस रूप में जाओगे तो वो छुटकी जरूर धोका खा जाएगी मैं भी धोका खा गया चुटकी अभी घर में अकेली होगी यही सही समय है जल्दी जाओ कि मैं विजय होकर आता हूँ कि अरे तो कहा चली मुझे ढूनके जाने की जरूरत नहीं मैं खुद तेरे पास आ गए हूँ अब क्या करने वाली हो शीख रही तुझे मुक्ती मिल जाए यह क्या पार्टनर हूं करने के लिए गया तूफान बनके उसे मिताने के लिए उसे देखते ही हाथ जोड़ के प्रदेक्ष्णा करके आ गया यह उसके सामने अपनी मंतर शक्ती भूल गए ना जाने क्यों दुरुगा का रूप धारन करते ही उसे मारने का मन नहीं किया हाथ जोडने का मन किया देवी मा कौन है आप किससे मिलना है अपनी मैय से मिलने आई हूँ सुबह से नहीं मिली ना बहुत बेचे निसी लग रही है इसलिए उससे मिलने आई हूँ मेरी कुछ समझ में नहीं आ रहा है कौन देवी मा अरे राजश्वरी राजश्वरी मैं तुझे वहां अंदर हुआ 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 मेरे घर में आगर मुझ भी आग उठा रही है तो मैं तेरी खोप लड़ा दुआ देखे बार बार गलपी मत कीजिए इनहीं जो पंखुडी चाहिए वह आप इन्हें देदीजिए हेई मैं तेरी आखों की पंखुडी निकाल कर दे सकता हूँ पर देवी की पंखुड़न नहीं दे सकता मेरे आद में पिस्कुल है बीचे मता नहीं तो तू भी नहीं बच्चे कीज़ा देखो बहन मेरे भाईया ने पैसो की लालच में आकर अंखुडीय चुरा ली उसे माफ कर देना आज रात बगीचे की नीम की पेड़ के पास आ जाना मैं आखें ले आऊंगे मैं आप पर भरुसा कर सकती हूँ जरूर कर सकती हूँ आज रात तुझे काम मिलने वाला है क्या कह रही हो बिटिया तू जाके गढ़ा खोद मैं लाश को वहां पर भेज़ दूँगी ऐसे क्या देख रही हो मैं कभी बादा नहीं तोड़ती अहां था न आखों को लेकर आउंगी आखों के साथ ही आई हो जरा रुको मैंने जिनाहों का जिक्र किया था वो देवी मा के आखे नहीं इसकी आखे मेरी भाई को पंखुडिया चुराते हुए सुर्फ तुम ही ने देखा है अब तुम नहीं रहोगी धुम नहीं रहोगी करेंगे जाल उसके पास God Power है या इविल पावर के जोबियो मेरी मेरे बहन को उसने मिठा दिया ने समझ मझेSheraWaAm घजिशेरह वाली जई शेर वाली जचढ़ंबे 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 जचढ़ंबर एंalt कि मैं माता का सामने अप्रोर बन के सरंगर हो गया हूँ मैंने जो भी पाप किया है अपनी गंदी जबान से किये है इसलिए मैंने इसे सजा दे दी लेकिन आप में जो पाप किये हैं, उसके लिए आपको पूरे श्रीर में छेथ करने पड़ेंगे, मैं तो अपसुधर गया हूँ, आप पर छेथ करने के लिए माता खुद रिशू लेकर आएंगे, तभी आप सुधरेंगे, मैं चलता हूँ, ठा, ठा. कल छुटकी चांडाल से कह रही थी, कि रात को लाश आने वाली है, और जैसा उसने कहा वैसा ही हुआ, मतलब, मतलब, बच्चे के रुप में कौन आया है? ये क्या चुटकी, महाविश्नु की तरह लेती हुई हो? वहाँ, महाविश्नु इसी तरह लेते हैं, वो देखो, गनेशी भी ऐसे ही लेती हुए है, इन सब को छोड़के तुम मुझसे ही क्यों पूछ रही हो? तुम, तुम कौन हो? मैं? कौन हो? तुम्हारी राधा? तुम राधा नहीं, देवी मा हो, तुम मासुम बच्ची नहीं, जगदंबा हो माँ? बहुत अच्छे, हवा का जोका बनकर आई तो नहीं पहचानोगी सोचा, लेकिन अपनी माता को तुम ने आखिर पहचान ही लिया मा, तेरी कदम मेरी चोकट पर पढ़ने के लिए मैं साल बर रुव्यत रख सकती हूँ, तुम मा तो गई हो, देवी मानबन के इस तरह हत्यारा इंबन कर क्यों आई हो? मनुष्य मारता है तो वह हत्या है, वही माता मारती है तो वह सहार, किये गई पाप का दंड मा, कि गई भूल पर दंड ना जरूरी है, अगर तु चाही तो क्षमा नहीं कर सकती। शमा करूँ, आँखों को छीनने वाले को, ये बद्रकाली कभी किसी को क्षमा नहीं करती। केवल दंड देती है, मृत्यो दंड तुनी बद्रा तु लिया ना, मेरी आंखों की सामने उनकी जान ले ली थी तुने, अभी तेरा कलेजर ठंडा नहीं हुआ। पाप का साथ देने वाली का अंत कर दिया, मेरे आड़े आने वाला एक शत्रू अभी तक जीवत है, उससे भी दंड देने के बाद ही मेरा माँ, जब तु साम बन के आयी थी मैने तुझे दूद पिलाया, जब तु पेर थी तब तुझे सजा के तेरी पूजा की, अब तु रूबरू सामने है, मैं तेरी पूजा करना चाती हूँ, मगर तु बली मांग रही है, अपनी इस भक्तिन के लिए तुने माफ नहीं कर सक भक्तों के लिए पापी को शमा ही करना है, तो प्रपंच में देवी देवता किसली है, माता, मैं किसी भी तरह उन्हीं मना के, वो पंखड़िया तुझे लोटा दूगी, उले छोड़ दो मा, मैं यहाँ पर दया नहीं, वृत्यू बन कर आई हूँ, मा, तु चाहे तो उनक के विरुद्ध होगा, यह बदरकाली, तुझ में जरा भी दया नहीं, यह समय दया दिखाने का नहीं, सहार का है, क्रोजस भल कोना, वैश नभी माता, हट को छोलोना, दुर्ग देवी माता, माता, भूर के देखोना, मंडल देवी माता, प्रिश्विल रोकोना, काली देवी माता, कल इसके हाथ से भल और दोध को सिकारा, आज इसने दुश्मनी क्यों क्यों इसको है दुत कारा, अरे चामुणी है, भैरी वी है, अंभी का है, पालती है, दिक्षा में जिंदर दो मेरे लिए, इसको रनवा के चूंदर दो मेरे लिए, कोज के भल कोना, वैश नदी माता, हच को छोलोना, जड़ का देवी माता, भूर के देखोना, मंडल देवी माता, पीश लोकोना, काली देवी माता, कोज के अरे माता, थे मोटांशार सविट है, देखोना, वैश नत अकतार देवे लें सक कर दो दो मेरे उनदेखो, मया घप तेरे नाम के इससाथ सुनवाए रही फिरमें तेरी झबी अब लबसार ही मया इसकी परत में कोई शक्ती है सो तिए इस शक्ती का वास्ता है शाँत'tumang मया तेरी दएया पर देरी भक्ती पे देख माते हम सब को आस्ता है साँत'tumang अरे शाथ हो जा, देवी शाथ हो जा, माते शाथ हो जा अरे देदु ये वचन, देदे ये वचन, सबादो हादोने रहने का तूर देदे वचन तो भित भल को ना वैश न भी माता, हत को छोलो ना तुर का देदी माता माता भूरक देखो ना मंडल देवी माता प्रीशन रोको ना काली देवी माता जीवान को न मीदा । जीवान देने वाली तू है तू है मा भूलोक पर लोग तेरी मा आभारी इस पे दया कर दे दुखिया है बेच्यारी मया तूझ सुहागन की मांग उजारेगी तूप यह भूली है तूभी तो है मारी मया मंदल धागे के बिना औरत का संसार में ना कोई है सम्भानमा मया विन्ती है मेरी इस अभागन को सिंदूर तूडी और बिन्दिया देदानमा मा शातना गोधुत प्यादना हो जा शातना अरे देज़े वचन देज़े वचन साथा सुहागन रहने का तूद देवचन गोधुत भर कोना वैश नभी माता हट को छोलो ना दूर का देवी माता माता, भूरिक देखो ना मंडल देवी माता, भीश न रोगो ना काली देवी माता, तल इसके हाथ से भल और धूर्ध कस्वी कारा, आज इसके दिश्मन ही तुछू इसको है तुपकारा, अरताबु भी है, भैर भी है, अम्रिका है, पागती है, भिक्षा में सिंदुर को मेरन टेख इसको लाइज दिये, इसको रंगमा के शूनर को मेरनिये, तुपकारा, तुपकारा, आज वन्र इसको वह चनद रोगों, होई, पेरी मंतर शक्ती बेभरोसा करके, देवी मा की आँखों की पंखोले लाने को मान गया था, अब क्या हुआ, बातागी शक्ती ने, मेरी मेरी बहन को मार डाला उसके बाद मेरी बारी होगी इसका कोई जवाब है तरबास मैं मही शासूर का अउतार हूँ वो देवी तुझे मिटाए उससे पहले मैं उसे खाक में मिला दूगा उसके लिए ये एक रास्ता है माता मैं तेरी लिए नमक डालके चांच लाई हूँ नमक किसी चमककार के लिए ऐसा कुछ नहीं होगा ये नमकीन चाज नीम की कड़वाहट को मार नहीं सकता ठीक है ठीक है आने का कारण बताओ मैं मंदर जाना चाहती हूँ हाँ माता जिब घर पर ही हो तो मंदर क्यों जाना है मन्नत मांगी है वो मंदर जाकर ही पूरी करनी होगी इसलिए तो हो आओ मां मेरे मंदर जाकर वापस घर आने तक तो मेरे पति को नहीं मारेगी मां क्या देख रही है मुझे सुहागन बन कर ही उस मनत को पूरा करना होगा इसलिए मेरे लोटने तक मेरे पति को तो कुछ नहीं करेगी ऐसा मुझे वचन दो मां मां तुम वचन मांग रही हो या बच्चाव मां मेरे दिल में क्या ही ये तुझे मालूम है तो क्या तुम मुझे ये वचन नहीं दे सकती मुझे वचन देने में क्यों कंजूसी चिलो देती हूँ तो सुनो, तुम्हारे मंदर जाके वापस लोटने तक, मैं तुम्हारे पती को नहीं मारूँगी, मैं वचन देटी हूँ, तुम हो आओ पस, मुझे इतना काफी है, मैं चलती हूँ माँ दुवी दुखा खा गई, जो मैं चाहूँगा वही होने वाला है पहर जान, मिरी आई रहा है, मेडी बीवी के मंदर जाके घर लोटने तक, डेवी मा मुझे नहीं मारेगी यह मोर भी बीवी के जरिये, माता से से वचन लेने के लिए काहा था, मैंने भी वैसा ही किया, इसमें, खुषी की क्या बात है वो मंदिर जाके घर लोटेगी तभी तो तुझे मारेगी अगर तेरी पत्नी लोटकर नहीं आई तो वो वाव वेरी गुड आइडिया तेरी पत्नी को मैं माटा लूँगा लेकिन तुझे मेरी एक मदद करनी होगी तुम तो मेरी जान बचा रहे हो तुम्हारे लिए कुछ भी करूँगा बोलो उस बच्ची के पास जो आँखों की पंखुडिया है वो मुझे चाहिए जाकर ले आओ मजाग कर रहे हो पहले भी एक बास सरोर गया था वो क्या कोई आम बच्ची है दीवबे शक्ति है उसमें घबरा मत तुझे उसको मारने की शक्ति मैं देदूंगा तेरे हाथों को मैंने शैतानी ताकत देती है फॉरण जाकर उस बच्ची के आँखे चीन कर ला जा कर दोगल माराओ ऑजओ प्ति है ऊच्ष ओक पास आए हुआ तॉ थाहुआ थाहुआ प्रग्णार घडिए हुआ करहां सोब चल दे दे प्रश्ट अर्वाँ ज़स्ट करता हुआ ते जडना हुआ प्रश्ट करु़ हुआ! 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 ए ठी कìnhlab~? आपयाँ! आए भमाचाँ! आए ने एमाँ! आए आए! आए एमाचाँ! तुने मेरी आंखों को छीनना चाहा, फिर भी मैरे तुझी छोड़ दिया, अब मेरी भक्तिन के प्राण लेले पर तुले हुए हो, मैं तुझी कते ही नहीं छोड़ूगी ए प्रिय मेरे भी मेरे वी सहाट को अखना अब करना अपोड़ूगी क्राण उगा हुए इसे मार कर ही मेरा क्रोध शांत होगा रुको मा मेरे मंदर जाकर घर लटने तक तुम मेरे पति को नहीं मारोगी ऐसा वचन दिया था मैं अभी तक घर नहीं गई इसलिए तुम मतिन बद हो मैं वचन बद हूँ मैं अपने वचन का दुरुपयोग नहीं होने दूँगी तु जानती है ये तेरे द्वारा वचन लेकर तेरे ही प्राण लेने पर तुला हुआ है और मैं इसे शमा कर दो और भी जीवत नहीं रहेगा सदा माता माता की रइट लगाती थी उस बेटी को तो यही आज़िश देना चाहती है क्या कोई भी मा अपनी बेटी की माँ गजारना चाहेगी लेकिन तु यही चाहती है आजा आकर अपनी मद जापोरी कर चला अरे वारे देवी मा, तो तो साता सुहागर बनी रहेगी, लेकिन मुझे अपनी चूड़े तोड़नी होगी, यही न, इसे भी तेरी खुशी है न, तो फिर आ, अपनी बेटी के सुहागर को मिटा दे, आ महादुर्गे, मैं ने इंसान होकर भी, इंसानियस से अंजान बना रहा, इंसानों के आखे ही नहीं, तुम्हारी आखों को भी चीनना चाहाए, मुझे माफ कर दो मा, अभी तक कि नोने चुपाब किया है, उसके लिए इनके हाथ चल गए, और सजा मत दो मा, मेरे माफ कर दो मा, माफ कर दो उस वचन के कारण नहीं, तेरी भक्ती के कारण में जुपती हूँ, मैंने इसे शमा किया मा, मेरी बेटी के पास तेरी आखों की जो पंखुड़िया है, वो तेरी अमानत है, तो उन्हें ले ले माफ माफ को नहीं, आखो ष्ली के करेकं द Kalा, मैंने इसे श्चट को जो हो मियारी के, वहिसे अ आखो झाल झाल झाल